ओम शान्ती, ओम शान्ती, ओम शान्ती, जन्वरी मास, बरदानी मास, अव्यक्ती मास, समर्थी मास कहेंगे, जो कि अव्यक्त बाबा का दिवस मनाने का मास, मास आते ही, साकार की यादें आ जाती हैं, माना स्पटल पर आ करके सारी स्मर्थियां याद आती हैं, साकार के संग बिताए हुए दिन याद आ जाते हैं, वो दिन भी कितने प्यारे थे, जब साकार बाबा हमारे साथ थे, या हम बाबा के साथ थे, तो मुझे अच्छे से याद आता है, एक बाबा लाफुल और लोफुल भी थे, एक बाबा क्या हुआ कि महेश भाई, जो अभी पांडो भौन में है, कानपुर का था, छोटा था, सोनोकरी करता था, उसने अपने पैसे को बचा बचा करके बाबा के पास लेके गया, और वहाँ पर पांच रुपे की गड़ी, नई रिजर्वेंग की पांच सो रुपेया, और बाबा की कुटिया में उसने दिया, बाबा ने बहुत प्यार से अपने हाथ में लेके कहा गंगे बेटी ये बहुत प्यार से एक मना नीचे उपर देखा ये पांसो रुपे अगड़ी लाया है तो इतना उसने बाबा ने उसको इतना महत तो दिया यगी के इतिहास में बाबा ने कभी हाथ में पैसा नहीं उठाया लेकिन बाबा कैसे जो है मर्यादा सिखाता है ला सिखाता है प्यार भी बहुत किया एक महिने के बाद वो ही महेश फिर दुबारा मदुबन गया बिना दादी के चिठी के गया गंगे दादी के बाबा ने उ टो अभी मना कर दिया, बाबा ने कहा इसको वापस करौ तुरंथ, बाबा इससे नहीं मिलेग़, क्योंकि ये काइद इमजब नहीं आया है, गंगे की चिठ्थी लेकर नहीं आया है, तो होता है क्या था कि बाबा भी एक मiology पहले तो इतना उसको महत दिया, लो किया लेकिन इतना बाबा नियम पर पक्का कानून का पक्का की बिना काइदे आया इसले वापस करो और वापस किया पर उसका भी निश्य बहुत पक्का था कि ते दर नहीं चोड़ेंगे इसी तरह बाबा हर बात नियम से चिखाता